ओम सर्व मंगलम इति शुभम। Shree Siddhi चैनल आपका स्वागत करता है। आज का विषय है यम द्वितीय विधान। कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की द्वितीय तिथि यम द्वितीया के नाम से जग प्रसिद्ध है, क्योंकि इस दिन यमदेव जब पृथ्वी का भ्रमण करने आए तो वे अपनी रूठी हुई बहन यमुना के यहाँ ठहरे। बहन यमुना ने अपने भाई का स्वागत सत्कार कर भोजन कराया। बहन के सत्कार से यमदेव बहुत प्रसन्न हुए और वरदान मांगने को कहा। तब यमुना भाई यम से बोली, हे ज्येष्ठ, आज आप मेरे यहाँ आकर मुझे प्रसन्नता प्रदान की। ऐसे ही आज के दिन जो भी भाई अपनी बहन के यहाँ भोजन करे और अपनी बहन का सत्कार स्वीकार कर उसे उपहार भेंट कर प्रसन्न करे, उसे आपका कोई भय न हो, उसकी अकाल मृत्यु कभी न हो। ऐसे भाई बहन का बंधन अटूट हो। यम बोले, तुमने मुझे प्रसन्न किया है, अतः तुमने जो कुछ कहा वैसा ही होगा। ऐसा आश्वासन देकर यमदेव अपने लोक लौट गए। इतना ही नहीं, जो भी मनुष्य कार्तिक सुदी दूज के दिन तेल लगाकर स्नान करेगा वह दीर्घायु और सुखी होगा। यदि दूज रविवार के दिन पड़े तो स्नान के जल में गौमूत्र मिलाएं, इससे आरोग्यता प्राप्त होगी। सोमवार को दूज पड़े तो तिल तेल लगाकर स्नान करें, इससे मनुष्य यशस्वी होता है। और यदि दूज मंगलवार को पड़े तो चमेली के तेल का दीपक जलाने से अकाल संकट का निवारण होता है। यदि दूज बुधवार को पड़े तो स्नान से पहले तिल तेल लगाने से धन और सौभाग्य में वृद्धि होगी। परंतु यदि दूज तिथि गुरुवार को पड़े तो चने की दाल का हलवा श्रीहरि को निवेदित करने से धन लक्ष्मी में वृद्धि होती है। इसी प्रकार यदि दूज तिथि शुक्रवार को पड़े तो शिवलिंग को पंचामृत या दही से स्नान कराएं तो ऐश्वर्य में वृद्धि होती है। परंतु यदि दूज तिथि शनिवार के दिन पड़े तो तिल तेल लगाकर स्नान करना चाहिए और सायं सरसों तेल का दीपक दक्षिण मुख होकर पीपल के नीचे रखें तो इससे सर्व मनोकामना पूर्ण होती है। यम द्वितीया अर्थात भाई दूज को बहन अपने भाई को अपने यहाँ भोजन करवाती है और भाई बहन के लिए उपहार देता है। इस दिन को और अधिक पुण्यकारी बनाने के लिए कुछ नियम अपनाने चाहिए, जैसे दूज तिथि यदि रविवार को पड़े तो बहन अपने भाई के लिए गुड़ की खीर अवश्य बनाए और भाई अपनी बहन को लाल चुनरी भेंट करे। ऐसा करने से भाई बहन दोनों दीर्घायु होते हैं। परंतु यदि दूज तिथि सोमवार को पड़े तो बहन अपने भाई के लिए भोजन हेतु दलिया की खीर अवश्य बनाए और भाई अपनी बहन को उपहार में चांदी की कीरिंग या चाबी का गुच्छा भेंट करे। इससे भाई बहन दोनों यशस्वी होते हैं। इसी प्रकार दूज तिथि यदि मंगलवार को पड़े तो बहन अपने भाई के लिए भोजन में आटे का हलवा अवश्य बनाए और भाई अपनी बहन को उपहार में तांबे का पात्र भेंट करे। इससे संकट निवारण होता है। परंतु यदि दूज बुधवार के दिन पड़े तो बहन अपने भाई के लिए भोजन में पिस्ता डालकर मूंग का हलवा अवश्य बनाए और भाई अपनी बहन को उपहार में हरे रंग का वस्त्र या कच्चा नारियल भेंट करे। इससे दोनों के सौभाग्य के द्वार खुल जाते हैं। दूज तिथि यदि गुरुवार के दिन पड़े तो भोजन में चने की दाल का हलवा अवश्य बनाना चाहिए एवं बहन को उपहार में पीले फल भेंट करना चाहिए। इससे धर्म में वृद्धि होती है। इसी प्रकार दूज तिथि यदि शुक्रवार के दिन पड़े तो भाई के लिए भोजन में रायता या दही बड़ा अवश्य बनाएं एवं बहन को उपहार में सफेद नंग या डायमंड की लॉकेट का पेंडल देना चाहिए। ऐसा करने से दोनों के ऐश्वर्य में वृद्धि होती है। और यदि दूज तिथि शनिवार के दिन हो तो भोजन में खिचड़ी या दही बड़ा अवश्य बनाएं और बहन को उपहार में नीले कांच की गिलास या कटोरी का सेट देना चाहिए। ऐसा करने से भाई बहन की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। जय श्री राम।